हेलो स्टूडेंट, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है High School Classes पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपकी परीक्षा बोध में जो चार सेट का मॉडल पेपर है, तो चारों मॉडल पेपर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। स्टूडेंट, चारों मॉडल पेपर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यदि आप कर लेते हैं तो आपके 13 फरवरी में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे आप उसको डेफिनेटली कर लेंगे। तो चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें, क्योंकि मैं सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रटना नहीं पड़ेगा बेटा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, 12 और 15 का ये सी एफ बताइए। देखिए ये सी एफ मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब ऐसा फैक्टर जिसमें, ठीक है, इन दोनों का भाग चला जाए। देखिए 12 में 3 का भाग भी चला जाएगा और 15 में भी 3 का भाग चला जाएगा, ठीक है। बाकी 5 का भाग 15 में जाएगा लेकिन 12 में नहीं, 4 का 12 में जाएगा 15 में नहीं। तो करेक्ट आंसर बेटा आपका हो जाएगा 3। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। देखिए क्या लिखा हुआ है, यक्स माइनस टू बाई और three x plus four y minus बीस बराबर जीरो द्वारा रेखाएं। स्टूडेंट यदि आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो A one upon A two बराबर नहीं होगा B one upon B two के, और इस कंडीशन में एक अद्वितीय हल होता है और रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिच्छेदी रेखाएं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्या लिखा है, एपी में यदि डी बराबर माइनस फोर है, एन बराबर सात है, ए एन बराबर चार है, तो ए की वैल्यू क्या होगी। स्टूडेंट आपको फार्मूला पता होगा, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. इस फार्मूले में आप वैल्यू पुटअप करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे बेटा तो आपका करेक्ट आंसर जो निकल के आएगा 28 आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पेड़ की छाया उसकी ऊंचाई के बराबर है तब सूर्य का उन्नयन कोण। याद रखिएगा बेटा, जब भी छाया और ऊंचाई की लंबाई बराबर हो तो हमेशा 45 डिग्री का कोण बनता है। कितने डिग्री का? 45 डिग्री का। अगला क्वेश्चन, मूल बिंदु से माइनस छः माइनस आठ की दूरी, मतलब क्या करना है हमें, माइनस छः का स्क्वायर और प्लस आठ का स्क्वायर, इसको सॉल्व करेंगे तो रूट ओवर सौ आएगा, मतलब करेक्ट आंसर 10 आएगा। 10 पर आपको टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यक्स माइनस दो का होल स्क्वायर, इसका हल बताना है बेटा। तो यक्स माइनस दो इंटू यक्स माइनस दो हो जाएगा, इसका मतलब यक्स बराबर प्लस दो और प्लस दो आपका करेक्ट आंसर होगा। सो ऑप्शन नंबर सी पर आपको टिक कर देना है। अगला क्या क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सभी वृत्त क्या होते हैं बेटा, तो सभी वृत्त क्या होते हैं, समरूप होते हैं। इंग्लिश में क्या बोलेंगे, सिमिलर होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी निश्चित घटना की प्रायिकता, बेटा निश्चित घटना की प्रायिकता हमेशा एक होती है, कितनी होती है, एक, तो एक आपको राइट कर देना है। तीन रूट टू कैसा है, ठीक है, तो बेटा अपरिमेय संख्या है, ठीक है। जब भी आपको रूट में अभाज्य संख्या दिख जाए मतलब अपरिमेय संख्या, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, रैखिक बहुपद ए एक्स प्लस बी का शून्यक, ए एक्स प्लस बी का शून्यक मतलब ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो करेंगे तो ए एक्स बराबर माइनस बी आएगा, तो एक्स का value minus B upon A आ जाएगा। कितना आ जाएगा, माइनस बी अपान ए।
एक महान गणितज्ञ आर्यभट्ट, ठीक है, पाई का सन्निकट मान किसने दिया था बेटा? तो आर्यभट्ट ने दिया था। आर्यभट्ट आपको क्या करना है, टिक करना है। सो आर्यभट्ट आपका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रवृत्ति का ऐसा मात्रक है जो आंकड़ों में बीच का मान देता है। तो माध्य हमेशा बीच में होता है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बेटा माध्य। माध्य पे आपको टिक कर देना है। अगला क्वेश्चन क्या है, सत्य या असत्य बताइए। छेदक रेखा वृत्त को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। देखिए छेदक रेखा क्या होती है, या ध्यान से समझिएगा, जो वृत्त को सीधा दो बिंदुओं पर छेदे, ठीक है, मतलब काटे, इंटरसेक्ट करे। तो देखिए यहाँ पे लिखा एक बिंदु पर, जिस वजह से स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक मीनार की छाया बढ़ने के साथ साथ सूर्य का उन्नतांश भी बढ़ता है। तो बेटा जैसे जैसे छाया की लंबाई बढ़ेगी उन्नतांश घटेगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, असत्य आपको लिख देना है। बोला है, देखिए क्या लिखा हुआ है, माइनस आठ और छः द्वितीय चतुर्थांश में स्थित है। देखिए माइनस आठ और छः, तो माइनस आठ मतलब आपको इधर जाना है और प्लस इधर जाना है, द्वितीय चतुर्थांश में, बिल्कुल ये सही है आपका, ठीक है। किसी बिंदु का भुज शून्य है तो बाई अक्ष पर स्थित होगा। भुज शून्य है मतलब यक्स अक्ष पे, देखिए भुज शून्य है मतलब यहाँ से जाएंगे और बाई अक्ष पे जाएंगे, ठीक है, तो बाई अक्ष पर स्थित होगा, बिल्कुल सही बात है। तो ये भी क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है, तो ये भी आपका स्टूडेंट क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप आपस में बराबर होते हैं। बेटा समरूप त्रिभुज मतलब आकृति समान हो, ठीक है, तो परिमाप बराबर होंगे ये जरूरी नहीं होगा, ठीक है। जैसे एक त्रिभुज ये हुआ, एक त्रिभुज ये हुआ, तो समरूप होंगे लेकिन परिमाप बराबर नहीं होगा, जिस वजह से कथन असत्य हो जाएगा। सही जोड़ी बनाना है। देखिए टेन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। आपको पता है टेन थीटा का मान होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, sine square twenty five plus cos square twenty five, यदि थीटा की वैल्यू सेम है, बीच में आपको प्लस साइन दिख जाए मतलब उसका मान एक होगा, क्योंकि sine square theta plus cos square theta हमेशा क्या होता है बेटा, वन होता है, तो वन से आपको मैच कर देना है, ठीक है। शंकु का आयतन क्या होता है, one upon three pi r square h. गोले का आयतन होता है four upon three pi r cube, ठीक है। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, theta upon three sixteen two pi r square, ठीक है। तो ये रहा आपका सही जोड़ी। अगला क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c के विविक्तिकर ज्ञात करने का सूत्र क्या है। तो आपको पता होगा बेटा, विविक्तिकर ज्ञात करने का सूत्र होता है डी बराबर b square minus four a c, ये होता है आपका डिस्क्रिमिनेंट मतलब विविक्तिकर, ठीक है। इसमें क्या बोला गया है, x into x minus a में यक्स का मान, देखिए एक बार हम यक्स को जीरो के बराबर करेंगे, एक बार यक्स माइनस वन को बराबर करेंगे जीरो के, तो एक बार यक्स का मान जीरो आएगा, एक बार यक्स का मान एक आएगा, तो जीरो और एक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चेक कर सकते हैं, ठीक है।
इसमें बोला है बेटा आठ पदों का योग ज्ञात कीजिए। आपको पता है बेटा एस एन बराबर होता है N by two into two A plus N minus one into D. इस फार्मूले में हम वैल्यू पुटअप करेंगे और सॉल्व करेंगे तो आपका करेक्ट आंसर निकल के आएगा वन एट्टी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है समांतर श्रेणी के एन पदों का योगफल ज्ञात करने का सूत्र। तो अभी अभी हमने आपको बताया, आप देख सकते हैं, ठीक है, same formula N by two into two A plus N minus one into D. अगला क्वेश्चन है किसी असंभव घटना की प्रायिकता। असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होती है, ठीक है। जैसे एक पासे को हम फेंकें और सात प्राप्त करने की प्रायिकता, तो पासे में छह तक अंक होते हैं तो सात तो आ ही नहीं सकता, मतलब जीरो, ठीक है। वृत्त के दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को क्या कहते हैं? देखिए वृत्त के दो बिंदुओं पर यदि प्रतिच्छेद कर रही है तो उसे कहते हैं छेदक रेखा। क्या कहते हैं बेटा? छेदक रेखा। आपकी इसमें जीवा लिखा हुआ है, छेदक रेखा वही चीज़ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आप देख सकते हैं दो दो नंबर के क्वेश्चन भी आने हैं। इसके बाद चलते हैं अगले सेट पे, ठीक है। हमने आपको दो सेट के सारे क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड करा दिए, ठीक है, एक अंक वाले। अब देखिए अगला सेट, एन स्क्वायर माइनस एक आठ से विभाज्य होगा यदि, देखिए एन के जगह में हम क्या रख दें कि आठ से विभाजित हो जाए, तो एन के जगह में यदि हम कोई अभाज्य संख्या रखें, जैसे एक रखें तो एक का स्क्वायर करेंगे एक माइनस एक जीरो हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ माइनस एक मतलब आठ आएगा, तो एक विषम पूर्णांक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, अद्वितीय हल होने की शर्त। अद्वितीय हल होने की शर्त होती है बेटा A one upon A two नहीं होगा बराबर किसके, B one upon B two के, ठीक है। ए पी के प्रथम दो पद माइनस तीन एवं चार हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, माइनस तीन एवं चार है, तो इसका इक्कीसवां पद क्या होगा? देखिए प्रथम दो पद क्या क्या है, माइनस तीन और चार हैं, तो हमें क्या बताना है इक्कीसवां पद। आपको पता है बेटा प्रथम पद को क्या बोलते हैं, ए, ए बराबर कितना है माइनस तीन, ठीक है, और दो पद कितने, देखिए तो डी बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार में हम माइनस तीन करेंगे तो सात हो जाएगा। हमें इक्कीसवां पद निकालना है, मतलब ए प्लस ट्वेंटी डी हो जाएगा, A plus twenty D, A कितना है तीन प्लस ट्वेंटी इंटू सेवन मतलब बीस सत्ते एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और तीन एक सौ तैंतालीस will be your correct answer. अगला क्वेश्चन क्या है, मीनार से सौ मीटर दूर स्थित बिंदु पर मीनार का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई बताइए। देखिए एक मीनार बना लीजिए, बोला गया है सौ मीटर दूर, मतलब ये सौ मीटर दूर क्या बोला है, मीनार का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई, इसको आप बेटे यक्स मान लीजिए, तो यक्स बटे हंड्रेड बराबर हो जाएगा आपका टेन सिक्सटी। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है आपकी रूट थ्री, तो यक्स की वैल्यू हो जाएगी, इसका पक्षांतर करेंगे हंड्रेड रूट थ्री, सो सौ रूट तीन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बिंदु दो तीन की यक्स अक्ष से दूरी, यक्स अक्ष से दूरी मतलब बेटा बाई अक्ष का निर्देशांक, ठीक है, याद रखिएगा। और यदि बाई अक्ष से दूरी बोले तो यक्स अक्ष का निर्देशांक, तो यक्स अक्ष से दूरी तो तीन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
मानक रूप बताना है द्विघात समीकरण तो क्या होता है, A X square plus B X plus C, आपको करेक्ट कर देना है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं होती हैं। तो संगत भुजाएं बेटा आनुपातिक होती हैं। क्या होती हैं, आनुपातिक होती है, आपको आनुपातिक लिखना है, ठीक है। अगला सवाल क्या है, यदि P बराबर इतना तो P ई नॉट, यदि हमें बेटा P नॉट निकालना है ना तो हम क्या करेंगे, वन माइनस पी कर देंगे, ठीक है। क्या कर देंगे, वन माइनस पी कर देंगे, तो one minus zero point zero five करेंगे तो करेक्ट आंसर आ जाएगा आपके सामने जीरो पॉइंट नाइन फाइव। क्या हो जाएगा बेटा, जीरो पॉइंट नाइन फाइव। इसमें शून्यकों का योगफल बोला है, तो शून्यकों का योगफल होता है माइनस बी अपान ए, तो minus minus four upon one हो जाएगा, मतलब फोर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं फोर। अगला क्या है, वृत्त की त्रिज्या उसके व्यास की, याद रखिएगा बेटा त्रिज्या जो होती है हमेशा व्यास की आधी होती है। क्या होती है बेटा, आधी होती है, हाफ होती है, ठीक है, या वन अपान टू भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। संख्या चार और सात के सी एफ बताना है तो वन हो जाएगा। अगला है ऐसा प्रेक्षण जिसकी बारंबारता अधिकतम होती है उसे बहुलक कहते हैं, बिल्कुल सही बात है, बहुलक की बारंबारता अधिकतम होती है। अब चलते हैं सत्य असत्य पर। तो सत्य असत्य में पहला क्वेश्चन है, स्पर्श बिंदु से होकर जाने वाली त्रिज्या स्पर्श रेखा के बराबर होती है। क्या लिखा है, स्पर्श बिंदु से होकर जाने वाली त्रिज्या स्पर्श रेखा के बराबर होती है। बेटा बराबर नहीं होती है, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा असत्य, असत्य आपको टिक कर देना है। क्षैतिज तल से ऊपर की ओर देखने पर दृष्टि रेखा, देखिए ऊपर की ओर देख रहे हैं मतलब उन्नयन कोण, नीचे की ओर देख रहे हैं मतलब अवनमन कोण। सो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे असत्य हो जाएगा, आपको असत्य कर देना है। किसी बिंदु का भुज शून्य है तो बाई अक्ष पर स्थित होगा, बिल्कुल सही बात है। मूल बिंदु से यक्स बाई की दूरी x square plus y square होगी, ये भी सही है, क्योंकि मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है तो यक्स माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर, तो आपका यही आएगा। सभी सर्वांगसम आकृतियां समरूप होती हैं, बिल्कुल सही बात है। सर्वांगसम मतलब होता है सभी भाग समान और समरूप मतलब होता है उनका रूप समान, ठीक है। तो सर्वांगसम है तो समरूप तो होंगे ही, ठीक है। दो त्रिभुज समकोणिक हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, बिल्कुल सही बात है बेटा, इसको सत्य कर देना है। अब चलते हैं सही जोड़ी। देखिए sec square theta minus tan square theta की वैल्यू होती है बेटा वन, तो वन आपको कहीं भी दिख जाए ना, आपको वन से मैच कर देना। देखिए ऑप्शन नंबर सी से मैच कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, सेक थीटा बटे टेन थीटा। अब देखिएगा, समझिएगा, सेक थीटा को अपन क्या लिख सकते हैं, सेक थीटा को अपन लिख सकते हैं वन अपान कॉस थीटा, और टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। क्या लिख सकते हैं बेटा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। तो कॉस थीटा ऊपर आएगा, साइन थीटा नीचे आएगा, कॉस से कॉस कटेगा, वन अपान साइन आएगा। कितना आएगा बेटा, वन अपान साइन थीटा, और वन अपान साइन थीटा ये आपका ऑप्शन नंबर डी में रहा तो डी से मैच कर देना है।
अगला क्वेश्चन क्या है, root over one minus sine square theta. समझिएगा, one minus sine square theta बेटा होगा कॉस स्क्वायर थीटा के, और रूट से बाहर आएगा तो आपका करेक्ट आंसर कॉस थीटा होगा। कॉस थीटा जहां पे दिखे मिला दीजिए। आर वृत्त के वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, आपको पता है। बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होता है, टू पाई आर एच, ये आपके सामने रहा, ठीक है। शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल बेटा क्या होता है, पाई आर एल, जहां पे पाई आर एल दिखे उससे मैच कर दीजिए, ठीक है, कहीं पे होगा आप देख सकते हैं, ये रहा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। यदि ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं तो ए बराबर जीरो नहीं होगा, तब द्विघात समीकरण का रूप होगा। बिल्कुल सही बात है, ये कथन आपका क्या है, सत्य है, ठीक है। द्विघात समीकरण बताना है तो क्या होता है, A X square plus B X plus C बताना है, ये आपका राइट आंसर। यदि वर्ग समीकरण के विविक्तकर का मूल मान शून्य है तो मूल कैसे होंगे, तो बेटा मूल वास्तविक होंगे और समान होंगे। मूल कैसे होंगे, आपको लिखना है वास्तविक और समान, या वास्तविक और बराबर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, ये आपको करेक्ट करना है। अगला है, समांतर श्रेणी के दो लगातार पदों के अंतर को क्या कहते हैं, तो बेटा क्या कहते हैं, सार्व अंतर, कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है। सो सार्व अंतर आपको राइट कर देना है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पद सत्ताईस होगा। आप देख सकते हैं ये यहाँ पे तीन का टेबल लिखा है, तीन का मल्टीपल, तो तीन नंबर सत्ताईस मतलब नाइन नंबर पे आपका ट्वेंटी सेवन आएगा, तो नौवां पद आपका करेक्ट आंसर। किसी निश्चित घटना की प्रायिकता ऑलवेज वन होती है। किसी वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है बेटा, तो अनंत, इनफाइनाइट, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनंत, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए सारे objective question इसके भी कंप्लीट हो गए। चलते हैं नेक्स्ट सेट पे बेटा आपका, ठीक है, संभावित प्रश्न पत्र सेट ए आ गया, अब इसको देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक अशून्य, ठीक है, परिमेय संख्या एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल। देखिए परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का गुणनफल करेंगे तो हमेशा अपरिमेय संख्या मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा, अपरिमेय संख्या, तो अपरिमेय संख्या से ठीक कर देना है। देखिए क्या बोला है, A one upon A two बराबर है B one upon B two के, ए बराबर नहीं है C one upon C two के, तो क्या होता है बेटा इस कंडीशन में कोई हल नहीं। So option number B will be correct. अगला है, यदि ए बराबर सत्रह है, ए थर्टीन बराबर कितना है, पैंतीस है, तो सार्व अंतर। देखिए ए थर्टीन मतलब ए प्लस, समझिएगा थोड़ा सा, ए प्लस बारह डी, ये कितना है आपका पैंतीस है, और ए बराबर कितना है सात है, तो ये सात प्लस बारह डी बराबर हो जाएगा पैंतीस, ठीक है बेटा। तो बारह डी बराबर आपके सामने आ जाएगा, ये बात तेरहवां पद था ना, हाँ ठीक है। तो बारह डी बराबर पैंतीस में आप सात घटाएंगे, पैंतीस में सात घटाएंगे बेटा तो अट्ठाईस आएगा, ठीक है। तो डी बराबर आपका हो जाएगा अट्ठाईस बटे बारह। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, देखिए किससे कैंसिल आउट करेंगे, चार से, तो चार फटे अट्ठाईस, चार तीन बारह, सात बटे तीन आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला है, यदि छः मीटर ऊंचे खंभे की छाया दो रूट तीन मीटर है तो सूर्य का उन्नयन कोण बताना है। देखिए क्या बोला है, छः मीटर ऊंचे खंभे, कैसे करना है बेटा साहब, देखिए एक खंभा बना लीजिए छः मीटर, और क्या बोला है, छाया है दो रूट तीन मीटर, तो हमें क्या बताना है, उन्नयन कोण बताना है। तो छः बटे दो रूट तीन बराबर हो जाएगा टेन थीटा। इसको काटेंगे तो दो एक कम दो, दो तीन छः, इसको काटेंगे तो रूट तीन से रूट तीन बार कटेगा। रूट तीन टेन कितने में आता है, सिक्सटी डिग्री में। सो आपका correct answer will be sixty degree. आपको सिक्सटी डिग्री पे टिक कर देना बेटा, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन मैं आपको डिटेल में समझा रहा हूँ, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगला क्वेश्चन है, यक्स अक्ष पर स्थित किसी बिंदु की मूल बिंदु से दूरी चार इकाई है, तब उस बिंदु के निर्देशांक होंगे। यक्स अक्ष पर स्थित है मतलब वाई बराबर जीरो होगा, तो चार zero will be your correct answer, ठीक है। सो पाँच का बी नंबर। अगला है द्विघात समीकरण के मूलों की अधिकतम संख्या तो दो, जितने घात होगी बेटा मूल भी उतने ही होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सभी त्रिभुज समरूप होते हैं, तो सभी समबाहु त्रिभुज मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है बेटा आपके सामने, one minus P E naught किसके बराबर होता है, पी के बराबर होता है। द्विघात समीकरण में शून्यकों की अधिकतम संख्या दो होती है। वृत्त के अनुदिश एक बार चलने में तय की गई दूरी देखिए क्या कहलाती है, सरकमफेरेंस मतलब परिधि। पाँच माइनस रूट टू, ठीक है, क्या लिखा है, कैसी संख्या है, तो अपरिमेय संख्या आपको अपरिमेय लिखना है। अगला है तीन माध्यक बराबर होता है बहुलक प्लस दो माध्यक, ठीक है, आपका फार्मूला होता है। तो यहाँ पे क्या लिखना है आपको, बहुलक, बहुलक प्लस दो माध्य। अगला सवाल है सत्य और असत्य बताइए। किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं असमान होती है। बेटा एक बिंदु से खींचोगे तो स्पर्श रेखा हमेशा बराबर होती है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। उन्नयन कोण हमेशा अधिक कोण होता है, नहीं होता बेटा, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, न्यून कोण भी हो सकता है। किसी बिंदु से बाई अक्ष से दूरी उस बिंदु का बाई निर्देशांक नहीं यक्स अक्ष कहलाता है, यक्स निर्देशांक कहलाता है। इनके बीच की दूरी बताना है तो पाँच इकाई होगा बिल्कुल। समरूप त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, भी सही है। समबाहु त्रिभुज के सभी कोण साठ डिग्री होते हैं, भी सही है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। One plus cot square theta होता है बेटा कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर, तो कॉसेक स्क्वायर थीटा जहाँ पे लिखे मैच कर देना है, ठीक है। साइन थीटा होता है, साइन सिक्सटी होता है root three upon two, two in देखिए टेन इंटू कॉट ए, इसकी वैल्यू होती है बेटा वन, क्या होती है वन, तो टू इंटू वन करेंगे तो two will be your correct answer, two से मैच कर दीजिए। अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है बेटा पाई आर एल, इससे मैच कर दीजिए। त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई क्या होता है theta upon three sixty into two pi r, ये होता है, ठीक है।
तो आई होप ये सवाल आपको समझ में आए होंगे। अब चलते हैं एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर। क्या लिखा है, यदि अल्फा और बीटा वर्ग समीकरण के शून्यक हैं तो अल्फा प्लस बीटा का मान बेटा हमेशा माइनस बी अपान ए होता है, ठीक है। विविक्तिकर बताना है, मतलब बी स्क्वायर मतलब चार का स्क्वायर माइनस और minus four into one into four, तो चार चौक सोलह माइनस सोलह करेंगे बेटा, correct answer will be zero, ठीक है। इसको बताना है एपी है कि नहीं है, तो दो बटे तीन में एक बटे तीन अपन माइनस करेंगे बेटा, तो ये आ जाएगा हमारा एक बटे तीन, कितना आएगा एक बटे तीन, और एक में अपन दो बटे तीन माइनस करेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा तीन एकम तीन। देखिए दोनों का डिफरेंस सेम आ रहा है, मतलब एपी में है, so correct answer will be yes. एनवा पद तीन, प्रथम पद क्या होगा, मतलब एन के प्लेस में अपने को वन राइट करना है, तो टू वन जा टू प्लस थ्री फाइव होगा आपका करेक्ट आंसर। एक सामान्य वर्ष में तिरपन सोमवार होने की प्रायिकता क्या होगी, तो देखिए तिरपन बटे तीन सौ पैंसठ करना है, सो करेक्ट आंसर एक बटे सात, ठीक है। वृत्त के एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को स्पर्श रेखा कहते हैं, ठीक है, आपको पता होगा इसको क्या बोलते हैं, टेंजेंट या स्पर्श रेखा। तो आपका अगला सेट ये रहा छियानवे और चार सौ चार। एक question definitely S C F L C M से देखने को मिलेगा। सो करेक्ट आंसर बेटा क्या हो जाएगा, देखिए क्या बोला गया है, एस सी एफ बताना है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर आपको गिवन ही नहीं है, ठीक है। सो ये क्वेश्चन आपका रॉन्ग माना जाएगा। देखिए एल एस सी एफ पूछा, एल सी एम पूछा होता तो हम फाइंड करते, या फिर ट्वेंटी फाइव ये होता, ठीक है, बट क्या पूछा S C F, so correct answer zero, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन आपका रॉन्ग है। के के किस मान के लिए रेखाएं संपाती होंगी, रेखाएं संपाती होने के लिए बेटा क्या होता है, संपाती मतलब तीनों बराबर हो, मतलब आपका जो है A one upon A two बराबर होना चाहिए बेटा B one upon B two के, ठीक है, ये हो जाएगा। इसको आप सॉल्व करेंगे बेटा तो माइनस थ्री के तो टू आपका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रथम पद एवं सार्वंतर। प्रथम पद आपको एक बटे तीन हो जाएगा, सार्वंतर मतलब पाँच बटे तीन में एक बटे तीन घटाएंगे तो चार बटे तीन हो जाएगा। कहाँ पे आपका दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए पे दिख रहा है, सो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए से मैच कर देना है। यदि धूप में खड़े एक व्यक्ति की छाया उसकी ऊंचाई की रूट ओवर तीन गुना है तो उस समय सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा। देखिएगा ये आपके सामने क्वेश्चन रहा। देखिए इस क्या बोला है, धूप में खड़े एक व्यक्ति की छाया उसकी ऊंचाई की रूट तीन गुनी है, ठीक है, उसकी ऊंचाई मान लीजिए यक्स, तो छाया कितनी हो जाएगी, यक्स रूट थ्री हो जाएगी, तो x upon x root three करेंगे तो वन अपान रूट थ्री आएगा, जो कि टेन थर्टी की वैल्यू होती है, तो thirty degree will be right answer. क्या बोला है, एक वृत्त के व्यास के सिरों के निर्देशांक कितना है, तब उसके केंद्र दोनों को जोड़ के टू का डिवाइड कर दीजिए बेटा, तो minus three plus three upon zero zero इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। माइनस थ्री प्लस थ्री जोड़ के जीरो का डिवाइड, फोर माइनस फोर करके जीरो का डिवाइड, तो zero zero will be right answer, ठीक है। इसका हल पूछा है तो दो हो जाएगा, क्वेश्चन रिपीट हो चुका है।
अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ग कैसे होते हैं बेटा? तो समरूप होते हैं। क्या होते हैं? समरूप होते हैं, सिमिलर होते हैं, ठीक है। किसी प्रयोग की वह घटना जिसका केवल एक ही परिणाम हो उसे क्या कहते हैं बेटा? तो सरल घटना कहते हैं, ठीक है। द्विघात बहुपद में अल्फा प्लस बीटा का मान बताना है तो माइनस बी अपान ए होता है, आपको पता होगा। एक वृत्त की परिधि और व्यास के अनुपात को क्या बोला जाता है? परिधि क्या होता है? टू पाई आर. व्यास क्या होता है? टू पाई। तो टू पाई से टू पाई कट ना जाएगा, क्या बचेगा? देखिए टू आर से टू आर कटेगा, सॉरी पाई बचेगा, सो पाई आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला है LCM of A B and S C M of A B, ये होता है ए इंटू बी के बराबर, इन दोनों संख्याओं का गुणनफल, ठीक है। वर्ग अंतराल की ऊपरी सीमा और निचली सीमाओं का औसत कहलाता है वर्ग चिन्ह, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ग चिन्ह। अगला क्वेश्चन क्या है, वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, ये स्टेटमेंट बेटा आपका ट्रू है। वह रेखा जो हमारी आंख से वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं जोड़ती है उसे दृष्टि रेखा कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। किसी बिंदु की कोटि जीरो है तब वह बाई अक्ष पर स्थित है। कोटि जीरो है मतलब बेटा देखिए, कोटि जीरो है मतलब बाई का मान जीरो है, मतलब किस अक्ष पर स्थित होगा? एक्स अक्ष पर स्थित होगा, तो ये स्टेटमेंट गलत। जीरो पाँच एक्स अक्ष पर स्थित है, जीरो और पाँच बिल्कुल सही बात। देखिए जीरो और पाँच, जीरो और पाँच बाई अक्ष पर स्थित होगा, जिस वजह से रॉन्ग हो जाएगा। दो समकोणी समरूप त्रिभुजों के कोण अनुपातिक होते हैं, ठीक है, दो समरूप त्रिभुजों के कोण अनुपातिक होते हैं, अनुपातिक नहीं होते बेटा, बराबर होते हैं, भुजाएं अनुपातिक होती हैं, ठीक है। सभी समद्विबाहु त्रिभुज समरूप होते नहीं होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। अब आगे आपका सही जोड़ी, देखिए one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा के बराबर, ठीक है। सेक स्क्वायर थीटा जहां पे दिखे मिला दो। Tan square thirty, tan thirty का वैल्यू होता है one upon root three, one upon root three का आप स्क्वायर करेंगे तो वन अपान थ्री आपको कहीं पे दिखेगा, उससे मैच कर दीजिए। वन अपान कॉस किसके बराबर होता है? सेक ए के बराबर होता है। आर त्रिज्या के वृत्त की परिधि क्या होती है? टू पाई आर होती है। घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल two into L B plus B H plus H L. घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल देखिए सॉरी सॉरी घन का होता है सिक्स ए स्क्वायर, ये घनाभ का होता है, ठीक है। घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है बेटा सिक्स ए स्क्वायर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, वर्ग समीकरण x square plus c x मूलों का योग कितना होगा? तो मूलों का योग होता है माइनस बी अपान ए, लेकिन यहाँ पे बी की जगह में क्या है सी, तो माइनस सी अपान ए आपका करेक्ट आंसर, माइनस सी आपका करेक्ट आंसर होगा बेटा। अगला है मूल क्या होंगे, मूल क्या होंगे इसको आप सॉल्व करिए, ठीक है, और मूल ज्ञात कीजिए। तो मूल आपके क्या हो जाएंगे बेटा, ये आपके सामने रहा कौन सा नंबर है, सेकेंड का फोर, ठीक है, तो four and three will be your right answer. अगला क्या है, एपी का एनवा पद ज्ञात, देखिए इसमें छठवां पद बताना, छठवें नंबर पे क्या आएगा बेटा, माइनस छः आएगा, तो माइनस छः will be your right answer, minus छः राइट कर देना है। एपी का एनवा पद क्या होता है, A plus N minus one into D होता है। पी प्लस पी नॉट की वैल्यू हमेशा वन होती है। एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखा, देखिए बेटा समांतर स्पर्श रेखा बोलेगा तो केवल दो होगा, कितने होगा दो, तो correct answer will be two.
तो स्टूडेंट आई होप ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से कर लेंगे। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन सारे objective question को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। आपके 13 फरवरी को डेफिनेटली यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मतलब इन्हीं में से आएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस कर लें।